आज के टाइम में काफी सारे ब्लॉगर्स आप देखते हैं और ब्लॉगर्स की लाइफ देखते हैं तो भाई लाइफ काफी कमाल की होती है, लेकिन उन ब्लॉगर्स की जो सफल हो जाते हैं। अब दिमाग में ये आता है कि हम भी ब्लॉगर बन जाते हैं, इसमें कंटेंट की कमी तो कुछ है नहीं, क्योंकि ना तो कोई स्क्रिप्ट लिखनी है ना कुछ करना है, लेकिन दिमाग में एक चीज आती है कि भैया पहला व्लॉग बनाए कैसे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अगर व्लॉगर बनना चाहते हैं तो आप पहला व्लॉग कैसे बनाएंगे, क्योंकि अगर आपने पहला बना लिया तो फिर बाद में तो आप बनाते रहेंगे और आप एक व्लॉगर बन जाएंगे। तो पहला व्लॉग बनाना आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वह मैं इस वीडियो में ये चीज़ भी कवर करूंगा कि आप vlogging स्टार्ट ही कैसे कर सकते हैं YouTube पे। तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है, आप इसे लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि creator guide पर मैं YouTube से रिलेटेड बेसिक से बेसिक जानकारी आपको देने की कोशिश करता रहता हूं। अब देखिए vlogging के भी ना बहुत सारे तरीके हैं, तो आपको पहले सेलेक्ट करना होगा कि आपको किस तरह का व्लॉग बनाना है। अब यूं तो कई तरीके के व्लॉग आप बना सकते हैं, लेकिन कुछ मोस्टली तरीके, जैसे आपको फूड ब्लॉग बनाना है, आप एक फूड ब्लॉगर बनना चाहते हैं, फूड के बारे में बात करना चाहते हैं। दूसरा, आप मोटो ब्लॉगर है, मोटरसाइकिल पे घूम घूम के आप जो है वीडियो बनाना चाहते हैं। इसके अलावा ट्रैवल ब्लॉगर है, आप जगह जगह घूमते हैं नई नई जगह और उस तरीके के आप जो है व्लॉग बनाना चाहते हैं। आप लाइफ स्टाइल के व्लॉग बनाना चाहते हैं या फिर आप डेली व्लॉग बनाना चाहते हैं। तो ये मोस्टली वो तरीके हैं जिनके लिए आपको व्लॉग बनाना है। इसके अलावा और बहुत सारे तरीके, कोई मार्केट ब्लॉग बनाता है, कोई कुछ व्लॉग बनाता है, कोई कुछ व्लॉग बनाता है, बट मोस्टली जो ज़्यादातर लोग व्लॉग बनाते हैं वो ट्रैवल ब्लॉग, फूड ब्लॉग और डेली ब्लॉग यही बनाते हैं। तो आपको सबसे पहले तो भैया यही सेलेक्ट करना है कि आपको व्लॉग बनाना क्या है। तो फूड ब्लॉग में सिंपल सी बात है कि आप जाके किसी भी स्ट्रीट फूड को जो है आप दिखा सकते हो। ट्रैवल ब्लॉगर में जहाँ पे आप ट्रैवल करते हो वहाँ पे आप जा सकते हो। मोटरसाइकिल में आप मोटरसाइकिल से घूम बता सकते हो। डेली व्लॉग में सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है कि भैया डेली व्लॉग कैसे बनाऊं, मैं उसमें करूँ क्या। तो देखिए आज मैं जो तरीका बता रहा हूँ ना, ये तरीका आपको हर तरह के व्लॉग में काम आएगा। तो आपको पहला व्लॉग बनाना है तो अब या तो भैया आप बहुत सारा अमीर आदमी हो और पैसा खर्च करके कैमरे वैमरे सब खरीद लेते हो, या फिर सिंपल सी बात है YouTube पे वही आता है जिसके पास पैसे कम होते हैं। मोस्टली मिडिल क्लास या पुअर क्लास लोग ही YouTube पर आते हैं, अमीर लोग बहुत लेट आते हैं, बहुत कम आते हैं और उनको सीखने की जरूरत भी नहीं है, उनके पास पैसा है, वो अपनी टीम रख लेंगे, सब कुछ कर लेंगे। मैं उन लोगों के लिए बात कर रहा हूँ जिनके पास सोर्सेज नहीं है। तो भैया नहीं है तो आपको कुछ नहीं करना, अपने मोबाइल से ही आपको जो है व्लॉग बनाना है। अब आप कहेंगे जी मोबाइल से कैसे बनाए, तो आपको एक तो मोबाइल ही चाहिए आपका जो है, एक आप चाहे तो एक माइक ले सकते हैं अपने लिए, सस्ता सा जो माइक आपको मिल जाए, और एक आपको मोबाइल का गिम्बल लेना पड़ेगा। गिम्बल की बात करें तो मार्केट में छह हज़ार रुपये से लेके पंद्रह हज़ार रुपये के बीच में गिम्बल आ जाते हैं। आप कहीं गिम्बल क्यों ले, वो भी बताऊंगा क्यों लेना है गिम्बल। और एक आपको भैया गोरिल्ला पोड लेना पड़ेगा जिसपे आप मोबाइल को माउंट करके वीडियोस बनाएंगे। ये इक्विपमेंट हमको स्टार्टिंग में चाहिए, पहला व्लॉग बना रहे हैं हम। अब मैं आपको बताऊंगा ये क्यों चाहिए। तो सबसे पहला जब आप व्लॉग बनाते हैं तो आप एक दिमाग में एक चीज़ रखें कि भाई हमको हमारे घर में या हमारी दोस्ती यारी में या कहीं भी जो हमारा सर्किल है, हमारा जो व्लॉग है उसके लिए एक इंटरेस्टिंग पर्सन ढूंढना है जो हमारे व्लॉग में रहेगा। अब वो क्या हो सकता है भाई साहब, वो आपकी मम्मी हो सकती है, आप अपनी मम्मी को व्लॉग में ला सकते हैं, आपकी वाइफ हो सकती है, आपकी गर्लफ्रेंड हो सकती है, किसी के साथ लिव इन में रह रहे हैं वो हो सकती है, इवन बच्चा भी हो सकता है कोई, इवन आपका कोई पेट भी हो सकता है, बट एक इंटरेस्टिंग करेक्टर आपके ब्लॉग में होना चाहिए जिसको आप ब्लॉग में इंक्लूड करेंगे। अगर ये आप करेंगे तो ये समझ लिया आपका पहला स्टेप तो कंप्लीट हो गया, आपके व्लॉग अच्छे बनेंगे ही बनेंगे और लोग क्या करेंगे, उससे अटैच हो जाएंगे। जो आपका इंटरेस्टिंग करेक्टर ना उससे अटैच हो जाएंगे। अगर आप देखेंगे बड़े-बड़े व्लॉगर्स को तो उनके पास आप देखेंगे किसी के पास कोई पेट है, कोई मम्मी के साथ बना रहा है, कोई बच्चे के साथ बना रहा है, कोई फैमिली के साथ बना रहा है, कोई वाइफ के साथ बना रहा है, कोई गर्लफ्रेंड के साथ बना रहा है, बट एक इंटरेस्टिंग करेक्टर उनके व्लॉग में आपको जरूर से जरूर देखने को मिलेगा, वो भी हर व्लॉग के अंदर। तो ऐसा कोई इंटरेस्टिंग करेक्टर आप जरूर से जरूर अपने व्लॉग में रखिएगा। अब अगर आपको लगता है कि भाई आपका पास कोई ऐसा इंटरेस्टिंग करेक्टर नहीं है, भाई आपको अकेले ही व्लॉग स्टार्ट करना है, तो भाई आपके पास जो है ना उसमें आप इंटरेस्टिंग बना सकते हो। मान लीजिए आपको कोई बाइक है आपके पास, या आपके पास कोई कार है, कोई भी गाड़ी है, तो या कोई साइकिल ही है मान लो, उसमें भी आप इंटरेस्ट डाल सकते हो। कैसे? आप लोगों को इस तरह दिखा सकते हो कि भाई मगर मेरे पास साइकिल भी है ना, ये साइकिल मेरे बहुत फेवरेट है, इससे मैं नए नए तरीके करता हूँ। जैसे आपने देखा होगा एक साइकिल बाबा करके, वो साइकिल से पूरी दुनिया घूमे, तो मतलब ऐसा कोई इंटरेस्ट क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई सजीव चीज नहीं तो आप निर्जीव चीज के अंदर भी इंटरेस्ट क्रिएट कर सकते हैं, ऑडियंस उससे भी आपसे कनेक्ट हो जाएगी। बट आप एक इंटरेस्टिंग करेक्टर जरूर आपको रखना ही चाहिए। इसके बाद आती है दूसरी बात। देखिए दूसरी बात यह कि आपको जब आप व्लॉग बनाते हैं तो आपको रियल रहना पड़ेगा। लोग क्या है व्लॉग में रियल नहीं रह पाते, जो एक्चुअल में वो रियल में है, कैमरा आया वो चेंज हो जाते हैं। तो आप जितना रियल रहेंगे ना, आप टेंशन मत लीजिए ज्यादा क्या मेरे पास बड़ा घर नहीं है, मेरे पास अच्छे कपड़े नहीं है, मैं तो भाई साहब दस रुपए का समोसा खा रहा हूँ, ये भी दिखा दूं क्या? दिखा दो भाई। जितना ज्यादा आप रियल रहोगे व्लॉग में लोग आपको उतना ज्यादा पसंद करेंगे। अगर आप अमीर हो तो अमीर दिखाओ, गरीब हो तो गरीब दिखाओ, किसान हो तो किसान की तरह बात करो, गांव के बंदे हो तो गांव की तरह बात करो, सिटी के बंदे हो तो सिटी की तरह बात करो। जितना ज्यादा आप रियल रहोगे उतने ज्यादा आपकी जो ऑडियंस है वो आपके ब्लॉग में इंटरेस्ट लेगी और हंड्रेड परसेंट लेगी। इसके अलावा आप स्टार्ट कर रहे हैं व्लॉग, पहला ही व्लॉग बना रहे हैं, तो मैंने आपको गिम्बल की बात करी थी, वो गिम्बल आपके काम आएगा उस व्लॉग को सिनेमैटिक टच देने में। देखिए आप स्टार्टिंग कर रहे हो ना, तो आप कभी भी ये मत देखो यार वो व्लॉगर है उसके तो मिलियन व्यूज आते हैं, वो तो कोई सिनेमैटिक वीडियो बनाता नहीं है, बस ऐसे ही बातचीत करता रहता है। देखिए किसी की कॉपी नहीं करनी आपको, अपना खुद ही क्रिएट करना है जो कुछ करना है, आपको थोड़ा इंटरेस्टिंग उसको बनाना ही है। तो सिंपल सी बात है, आपने जो गिम्बल लिया है उससे आप सिनेमैटिक टच दे, थोड़े बहुत सिनेमैटिक शॉट ले ले, जहां भी जा रहे हैं आप, कहीं भी कुछ भी बना रहे हैं, थोड़ा बहुत सिनेमैटिक शॉट जरूर ले। अब आप कहेंगे जी मैं तो घर में ही डेली व्लॉग बनाऊंगा, मैं सिनेमैटिक शॉट कैसे लूं? भाई घर में अगर आपने मैगी भी बनाई है और मैगी बना के आप दिखा रहे हैं कि आज भैया मैं मैगी बनाऊंगा, तो भैया उसके भी सिनेमैटिक शॉट आ सकते हैं, मैगी बनाने के भी दो तीन शॉट तो आप ले ही सकते हैं, लेकिन सिनेमैटिक टच जरूर दे आपके व्लॉग को, जो क्वालिटी है, जो ऑडियंस अटेंशन, उसको काफी वो ज्यादा इनहेंस करता है। इसके अलावा एक चीज और भी है कि अगर मान लीजिए आप कहीं पर भी हैं, चाहे वो घर में बैठे हैं, चाहे आप बाहर कहीं आउटडोर हैं, आप ट्रैवल कर रहे हैं, कहीं भी जा रहे हैं, जब आप व्लॉग बनाते हैं तो आप खुद से तो जो है लोगों को एंटरटेन करते ही हैं, बात करते ही हैं कैमरा से, बट भाई जिस पैलेस में आप गए ना उसको भी हाईलाइट करें। मैंने देखा बहुत सारे लोग बस खुद ही खुद रहते हैं, उसको हाईलाइट नहीं करते, उसको भी हाईलाइट कर दे। जैसे मान लो आपने कहीं किसी टेम्पल में जा रहे हो तो टेम्पल को भी हाईलाइट करें, किसी पार्क में जा रहे हो उसको हाईलाइट करें, मैगी बनाई है आज तो मैगी को भी हाईलाइट कर दे, आज भाई साहब मैं जिम कर रहा हूँ उसको हाईलाइट कर दे, उसको जरूर हाईलाइट करें। आपको खुद तो बोलना ही है, कैमरे से बात करनी है, लोगों को एंटरटेन करना ही है, बट उससे जरूर से जरूर जो है उसको जरूर जरूर हाईलाइट करें जहां पे जिस चीज को आपको दिखाना है, क्योंकि आप लोगों के लिए पुराना हो लेकिन वो चीज आज के ब्लॉग में नहीं है, उसको हाईलाइट करने का ट्राई करें, भले ही आप सिनेमैटिक टच देके ट्राई कर सकते हैं। इसके अलावा जब भी आप व्लॉग बनाते हैं कुछ नई नई एक्टिविटीज ट्राई करें, चाहे आप घर में, आउटडोर में, बाहर में ट्रैवल करें, कुछ नई नई एक्टिविटीज करें जो आपकी व्लॉग को बोर, जो आपका ब्लॉग है ना उसको बोरिंग नहीं होने देगी, लोग बोर नहीं होंगे उससे। नई नई एक्टिविटीज ट्राई करें और जब बात करते हैं थोड़ा फनी रहे, थोड़ा सा फनी रहे, थोड़ा सा सेंस ऑफ ह्यूमर को आप यूज करें अपने ब्लॉग के अंदर। जब आप इस तरह से करेंगे और आप एक पहला व्लॉग बनाएंगे तो आपका पहला व्लॉग बहुत बढ़िया बनेगा और उसके बाद सारे के सारे जो व्लॉग है वो काफ़ी अच्छे बनेंगे। अगर आपको वीडियो में कुछ भी इंफॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक जरूर करना, कौन सी बात अच्छी लगी कमेंट कर देना, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब करने के साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक करें। इसी तरह की वीडियोज मैं आपके लिए बनाता रहता हूँ। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।